करा Differential equation आप लोगों को करा रहे हैं। Differential equation के में हमने वेरिएबल सेपरेबल करा दिया था, वेरिएबल सेपरेबल कराया ना, वेरिएबल सेपरेबल के बाद होमोजीनियस Differential equation करा दिया था। उसी कड़ी में ये सेकंड मेथड है। होमोजीनियस में आपको होमोजीनियस मेथड में नहीं क्या होता था, होमोजीनियस में क्या करते थे, उसको सेपरेट करते थे, वैल्यू मान के निकाल लेते थे, डिग्री निकालते थे। यहाँ पे होमोजीनियस में एक ही रूल था, दोनों बता रहे हैं। पहले देखो हल्का सा हिंट देता हूँ, हमने क्या क्या अभी तक पढ़ लिया। हमने पढ़ लिया डी वाई डी एक्स को डी एक्स और डी वाई अपान में कर लेते थे, या इसको डी एक्स इधर और डी वाई उधर वेरिएबल सेपरेबल कर लेते थे। ठीक है, ये दोनों में यहाँ सेकंड में होमोजीनियस में y equal to V x put कर लेते थे। ये हमने पढ़ लिया अभी तक। यहाँ पे एक्स वाई को अलग अलग कर लेते थे। अब जब हम अलग नहीं कर पा रहे हैं तब क्या हो जाता है, रिड्यूज, Reducible, Reducible फार्मूला लगाते हैं। Reducible फार्मूले में क्या होता है, विशेष ध्यान रखेंगे। Reducible फार्मूला इसी यही होमोजीनियस Differential इक्वेशंस का ही पार्ट है, सेकंड मेथड है, बहुत अच्छा मेथड है, इसमें क्वेश्चन पूछा जाता है हायर एजुकेशन में। थोड़ा कंसेप्ट क्लियर करेंगे तभी होगा, नहीं तो गलत हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले मैं रफली बता रहा हूँ, उसके बाद दो मेथड इसके, दो मेथड में क्या होता है हमारे पास। सबसे पहले एक क्वेश्चन इसके लेते हैं, फिर मेथड पे आते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन क्या कहता है हमारे पास, देखिए क्वेश्चन कह रहा है हमारे पास, ये ऐसा दे रखा है d y upon d x equal to four x plus y plus one का होल स्क्वायर। ये क्वेश्चन दे रखा है, ये क्वेश्चन दे रखा है तो इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक्स वाई को अलग अलग नहीं कर सकते या मान के भी नहीं कर सकते, इसीलिए इसमें क्या करते हैं, Reducible फार्मूला लगाते हैं। Reducible फार्मूला क्या होता है, जो उसके अंदर होता है पूरा एक्स वाई को कोई दूसरा नंबर मान लेते हैं, टी को कोई या पी कुछ मान लीजिए। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, सबसे पहले जो इसके अंदर है, देखिए इस वाले को हम टी मान लेते हैं। क्या करते हैं देखिए, four x plus y plus one equal to t. I hope समझ में आया होगा। तो यहाँ पर इसको आप डिफरेंशियल कर देते हैं पूरे का, पूरे डिफरेंशियल करेंगे तो आ जाएगा four plus d y upon d x equal to d t upon d x. Four को उधर भेज दें तो क्या हो जाएगा, d y upon d x equal to d t upon d x. I hope समझ में आ रहा होगा। वैल्यू पुट कर देंगे ऊपर, वैल्यू जैसे हम पुट करेंगे क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पे माइनस ये फोर, अब इस वाले को पूरा, इस पूरे पोर्शन को यहाँ रख देंगे तो हमारे पास बच रहा है देखिए d t upon d x minus four equal to t square. I hope समझ में आया होगा। अब इस अभी भी इसको वेरिएबल सेपरेबल नहीं कर सकते, इस फोर को उधर भेज दीजिएगा। जैसे फोर को भेजेंगे d t upon d x equal to t square plus four, t square plus four, I hope दिख रहा होगा। आगे चलते हैं यहीं पे आगे चलते हैं, यहीं पे यहीं पे चलेंगे। यहाँ पे इसको हम क्या करते हैं, वेरिएबल सेपरेट कर इस वाले को इधर भेज देते हैं, हो जाएगा d t upon t square plus four equal to d x. Integration कर देंगे, इसका इंटीग्रेशन करेंगे क्या हो जाएगा, वन बाई टू आगे आ जाएगा, one by two tan inverse t upon two equal to x plus c. तो आंसर क्या हो रहा है देखिए, इसको यहाँ पे आगे लिखते हैं, ठीक है, वैल्यू पुट कर देंगे यहाँ पे, तो one by two tan four x plus y plus one bracket close upon two equal to c equal to equal to x plus c. I hope समझ में आया होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ पे हम इसको इस मेथड से लगाते हैं, विशेष ध्यान रखेंगे। आते हैं मेथड पे, क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं। क्वेश्चन बताता हूँ मेथड क्या क्या कहलाता है। लीनियर इक्वेशंस में होगा हमारे पास फंक्शन क्या होगा, लीनियर इक्वेशन में होगा। जैसे हमारे पास दिया है d d y upon d x equal to a x plus b y plus c upon a one x plus b one y plus c one, ये दे रखा है। यहाँ पे ऊपर लीनियर इक्वेशन है, नीचे लीनियर इक्वेशन है। लीनियर इक्वेशन आप लोग पढ़ रखे हैं, नहीं पढ़ रखे तो मेरे वीडियो देखिए, लीनियर इक्वेशन मैंने समझा रखा बहुत अच्छे से। तो यहाँ पे लीनियर इक्वेशन होना चाहिए। लीनियर इक्वेशन ये ऊपर वाला भी ऐसे भी हो सकता है या ये दोनों हो सकते हैं। इसमें दो मेथड लगते हैं। यहाँ पे हमारे पास नंबर वन मेथड हो जाता है a one a upon a one equal to b upon b one. ये इक्वल नहीं है तब क्या करेंगे, यदि a one upon a two equal है b one upon b two के, यहाँ पे यदि इक्वल नहीं है, ये इक्वल नहीं है तो हम बराबर नहीं है, बराबर नहीं है तो हम क्या करेंगे, x प्लस एक्स बराबर इतना मान लेंगे। यदि बराबर है तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे हमारे पास x a x plus b y equal to t या वी मान लेंगे, ठीक है, ऐसे लगाएंगे इसको मान के। अभी मैं दोनों पे क्वेश्चंस आप लोगों को बता रहा हूँ, बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं, दोनों मेथड पे एक एक क्वेश्चन बता रहा हूँ। कंसेप्ट क्लियर करिए फिर लगाइए, आप लोग समझिएगा। रिड्यूसिबल क्वेश्चंस कैसे हैं, रिड्यूसिबल के देखिएगा क्वेश्चंस होमोजीनियस कैसे कन्वर्ट करता है। जब तक क्वेश्चंस नहीं कन्वर्ट करेंगे तब तक नहीं लगा सकते हैं क्वेश्चंस। इसको मैं रफ कर रहा हूँ, क्वेश्चन लिख रहा हूँ कैसे है क्वेश्चन, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। मैं रफ कर रहा हूँ, रफ करने के बाद क्वेश्चन लिख रहा हूँ।
क्वेश्चन कह रहा है, यहाँ पे लिखता है two x plus y plus three d y equal to bracket में two y plus x plus one bracket closed d x. I hope question यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे वाई, ठीक है। क्वेश्चंस में यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे वाई है। क्वेश्चंस कह रहा है two x plus y plus three d x equal to two y plus x plus one d y. Question समझ में आया आप लोगों को? क्वेश्चन समझ में आ गया है। हमारे पास क्या हो जाएगा, देखिए डी वाई अपॉन, इसको इधर लेके आएंगे, d y upon d x equal to ये वाला ऊपर टू एक्स, ये ऊपर two x plus y plus three upon x पहले लिखते हैं x plus two y plus one. I hope समझ में आया होगा क्वेश्चन। आगे चलते हैं। यहाँ पे हमने क्या कहा, जब ऐसे होता है दोनों इक्वल हैं, ए अपॉन ए वन बराबर नहीं है बी अपॉन बी वन के, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करते हैं, हम मान लेते हैं capital Y upon capital X equal to value put करेंगे, जैसे वैल्यू पुट करते हैं यहाँ पे क्या हो जाएगा two capital X plus two h. यहाँ पे हमने बताया था आप लोगों को small x equal to capital X plus h and small y equal to capital Y plus k. Put करेंगे, लेट ले लिख लीजिएगा, तो यहाँ पे लिखेंगे प्लस, इसकी जगह पे आ जाएगा y plus k plus three. I hope समझ में आ रहा होगा। नीचे लिखेंगे लाइन ड्रॉ करने के बाद यहाँ पे आ जाएगा capital X plus h plus two y plus two k plus one, जो नंबर दिया होगा। अब यहाँ पे जो कांस्टेंट है उनके इक्वल जीरो करना होता है। जितने कांस्टेंट, कांस्टेंट मतलब हमारे पास क्या देखिए two h plus k plus three equal to zero. Again है सेकेंड में h plus two k plus one equal to zero. अब इसको उधर भेज देते हैं, क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं तो हमारे पास जाएगा two h plus k equal to minus three, यहाँ पे हुआ h plus two k equal to minus one, ये माइनस थ्री है, ठीक है, ध्यान रखिएगा माइनस थ्री।
ठीक है, ये क्या है, माइनस थ्री है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अब देखिए इसको आपको टेंथ में पढ़ रखे हैं, टेंथ में भी इलेवेंथ में भी कई बार होता है इक्वेशन को सॉल्व करें, टू इक्वेशंस टू वेरिएबल्स रेखीय समीकरण को कैसे हल करते हैं आप लोग चेक कर सकते हैं, देखिएगा पीछे पीछे आप लोगों को कैसे हल करते हैं। तो हम क्या करते हैं, इसको ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देते हैं, इस वाले को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कैंसिल आउट हो रहा है। देखिए इसको टू से मल्टीप्लाई करें, यहाँ टू हो जाएगा, यहाँ पे सिक्स होगा और यहाँ पे फोर हो जाएगा, ठीक है। तो ये कैंसिल आउट होगा, ये माइनस करेंगे, ये माइनस, ये माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे देखिए माइनस ये यहाँ पे बचेगा थ्री एच, I hope समझ में आएगा, थ्री एच। यहाँ पे कितना है, ये माइनस का सिक्स, माइनस का सिक्स है, यहाँ पे वन, तो इक्वल टू माइनस का फाइव, इसलिए एच इक्वल टू माइनस का five upon three. I hope समझ में आया होगा, मैंने यहीं पे किया है, आप लोग अगले स्टेप में कर सकते हैं, इसकी आवश्यकता नहीं है, रफ पे करते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, हम यहाँ पे इसकी वैल्यू दूसरे में पुट कर देते हैं या इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं सेकेंड वाले को, वैल्यू पुट करके निकालिए, मल्टीप्लाई कर लीजिए, जैसा भी करिए। तो मैं वैल्यू पुट करके दिखाता हूँ। हमने निकाला एच की, हमने निकाला एच की, तो एच की सेकेंड वाले में वैल्यू रखते हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा minus five upon three plus two k equal to minus one, इसलिए two k equal to minus one plus five upon three. इसका मतलब हो गया हमारे पास, यहाँ एलसीएम लेंगे टू अपॉन थ्री, ठीक है, टू अपॉन थ्री प्लस का, यहाँ से प्लस का, तो इधर से ये हमारे पास क्या है टू के, इसलिए k equal to one upon three. I hope समझ में आया होगा। अब इन दोनों को वैल्यू रखेंगे यहाँ पे, तो ये हमारे पास जितने कांस्टेंट हैं सब गायब हो जाएंगे, जीरो होंगे। कांस्टेंट जीरो होने के बाद क्वेश्चन हमारे पास क्या बन जा रहा है, देखिए ये मेन इक्वेशन हमारे पास ये है, इसमें सभी की वैल्यू पुट कर देंगे। जैसे वैल्यू पुट करेंगे तो हमारे पास क्या बचेगा, देखिए मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। जैसे हमने इसमें लिखा, इस वाले को हमने कहाँ पे लिखा था, ये हमने इस वाले ऊपर वाले से लिखा था, इसमें रखोगे तो ये जीरो हो जाएगा, जीरो बराबर दिया है ना, ये जीरो वैल्यू आएगी, तो यहाँ पे इसका काम लगेगा वैल्यू निकालने में, तो वहाँ पे रखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे जीरो रख देते हैं तो क्वेश्चन क्या बन रहा है हमारे पास, देखिए d y upon d x capital X equal to, यहाँ पे हमारे पास आगे आ जाएगा two x plus y upon two y plus x, ठीक है। यहाँ पे यही तो बचेगा, ये बच गया। ये हमारे पास होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशंस के पार्ट आ गए, उसी टाइप से क्वेश्चंस हो गया। उस टाइप से क्वेश्चंस होने के बाद हम क्या करते हैं, होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशंस का पार्ट हो जाता है, तो क्या करते हैं वहाँ पे y बराबर we x put करते हैं। तो यहाँ पे y बराबर we x put करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए Capital Y equal to V X, capital X, small X नहीं, यहाँ पे ये कैपिटल एक्स है, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे कैपिटल एक्स, तो हमारे पास हो जाएगा V plus capital X d V upon d capital X equal to capital D Y upon d X, ठीक है। वैल्यू पुट करेंगे यहाँ पे क्या हो जाएगा, हाँ इसकी वैल्यू हम यहाँ पे पुट करते हैं, जैसे पुट करेंगे तो हमारे पास ये नंबर हट जाएगा, जैसे हटेगा तो यहाँ पे ये नंबर बचेगा, क्या बचेगा देखिए यहाँ पे मैं इधर लिख रहा हूँ, इधर लिख रहा हूँ, यहाँ पे हमारे पास बच रहा है v plus x d v upon d x equal to, ये नंबर इसके साथ चेंज कर देंगे तो हमारे पास टू बचेगा प्लस we upon यहाँ पे one plus two v. I hope समझ में आया होगा क्वेश्चंस, ठीक है। तो हमारे पास क्या हो जाएगा ये, अब इसको v उधर भेज देते हैं तो क्या हो जाएगा देखिए यहाँ पे x d v upon d x दिख रहा है ना, तो यहाँ पे इक्वल टू we इधर भेजेंगे मल्टीप्लाई होगा टू प्लस we तो रहेगा ही, जैसे माइनस we, ये minus v minus two v square upon one plus two v, ये कैंसिल आउट, तो हमारे पास आया x d v upon d x equal to two minus two v square upon one plus one plus two v, ठीक है। अब इसको रफ करके इधर आते हैं, क्वेश्चंस लगाते हैं, रफ करते हैं इधर, क्वेश्चंस यहाँ से उठा रहे हैं, बहुत अच्छा उठा रहा हूँ। यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन से देखिए x d v upon d x equal to two common ले लिया, one minus v square upon one plus two v, ठीक है। अब इसको इधर भेज देते हैं पूरे को, उसको उधर, तो हमारे पास टू को रहने देते हैं, क्या हो जाए देखिए one plus two v upon one minus v square bracket closed d v equal to d x upon x, d x upon x. I hope समझ में आया। यहाँ पे टू यहीं पे बैठा रहेगा, टू भी। अब क्या करेंगे इसमें, इसको क्या करते हैं देखिए one plus two v upon one plus v एक ब्रैकेट में वन माइनस we एक ब्रैकेट में d v equal to two d x upon capital X, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, इसमें हमने बताया है, इस वाले में हमने बताया है फ्रैक्शंस के इंटीग्रेशन कराए हैं आपको, फ्रैक्शन में ए प्लस बी कैसे मान के लगाते हैं, मैं यहाँ डायरेक्ट लिख रहा हूँ वैल्यू, आप लोगों को वहाँ पे लगाना कैसे निकालेंगे, ठीक है। वहाँ पे आप लोग उस क्वेश्चन से लगाइए, यहाँ पे बता देता हूँ आप लोग कैसे लगाएंगे इसको। इस वाले को ए बी के टर्म में तोड़ लेंगे, ए बी में, इसको तोड़ने के बाद ही ए बी की वैल्यू निकाल लेंगे, फिर इंटीग्रेट करेंगे, ठीक है। तो हमारे पास आ जा रहा है देखिए क्या आ जाता है हमारे पास Three upon two one upon one minus v minus one upon two one upon one plus v bracket closed d v equal to two d x upon x. अब इस वाले को क्या तो हमारे पास आएगा वन बाई टू ब्रैकेट में three upon one minus v minus one upon one plus v bracket closed, ठीक, d v equal to two d x upon x, ठीक है। अब वो इस वाले टू को उधर भेज देते हैं, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड, इंटीग्रेटिंग ऐसे करेंगे तो यहाँ पे three integrating one upon one minus v d v minus integration one upon one plus v d v equal to four बाहर integrating d x upon capital X. अब इसका इंटीग्रेटिंग करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, अब यहाँ पे क्या हो जाएगा थ्री, तो यहाँ पे देखिए माइनस है तो यहाँ पे हो जाएगा minus three log one minus v minus log one plus v equal to four log mod में एक्स प्लस लॉग सी। अब इसको क्या करेंगे, माइनस कॉमन ले लीजिएंगे, तो माइनस लॉग कॉमन लेते ही हमारे पास क्या आ जाएगा, देखिए ब्रैकेट में वन माइनस we का whole cube bracket one plus v equal to बड़ा ब्रैकेट लगा दीजिए इसे मॉड में, ठीक है, मॉड लगा दिया, इक्वल टू लॉग मॉड में एक्स की पावर फोर, एक्स की पावर फोर, यहाँ पे एक्स की पावर फोर लिखा है इंटू सी। अब यहाँ क्या करते हैं, वैल्यू पुट कर देते हैं, लॉग हमारे पास है यहाँ पे तो हो जाएगा माइनस लॉग, यहाँ पे देखिए ये हमारे पास ये आएगा, देखिए एक्स यहाँ पे वैल्यू रखें एक्स माइनस वाई की पावर थ्री आ जाएगा ना, तो यहाँ पे into x plus y capital Y, ठीक है, अपॉन कैपिटल एक्स की पावर थ्री आएगा ना, यहाँ पे फोर कैपिटल एक्स की पावर फोर आ जाएगा इक्वल टू लॉग एक्स की पावर फोर इंटू सी मॉड में है ना। तो यहाँ पे हमारे पास क्या हो जा रहा है, अब इसको ये माइनस के साथ है, इधर भेजेंगे तो उधर प्लस के साथ, चल माइनस का है ना, यहाँ पे माइनस ऑलरेडी है तो उधर जाएगा, तो ये हमारे पास कैंसिल आउट हो रहा है। कैसे देखिए, हम इसको ऐसे लिख सकते हैं लॉग x minus y की पावर थ्री ब्रैकेट में एक्स माइन प्लस वाई, ये यहाँ पे माइनस है तो नीचे वाला माइनस की जगह प्लस हो जाएगा, प्लस लॉग एक्स की power four equal to log x की power four plus log x की पावर सी। ये फोर से फोर कैंसिल आउट हो जाएगा, कैंसिल आउट हो गया। यहाँ पे हमने क्या लिखा देखिए, माइनस लॉग ब्रैकेट में एक्स माइनस वाई की power three x plus y, capital Y लिखा, equal to log c, log से लॉग कैंसिल, तो यहाँ पे माइनस है तो ये माइनस, ये माइनस है, इस माइनस का विषय, ये माइनस इधर वाला ये कैंसिल आउट हो गया, बचा माइनस एक्स माइनस वाई का होल थ्री ब्रैकेट में x plus y equal to c. इस माइनस को उधर भेज देंगे कांस्टेंट में, कांस्टेंट के साथ माइनस का कोई चेंजेस नहीं होता है, वैल्यू पुट कर देंगे, यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे। देखिए एक्स हमारे पास है एक्स, अब देखिए क्या रहा हमारे पास था क्वेश्चन याद करिए, हमारे पास small x equal to capital X plus H, H बराबर था माइनस फाइव अपॉन थ्री और के बराबर one by three. Value put करेंगे तो यहाँ पे स्मॉल वाई बराबर आ जाएगा क्या, वाई प्लस के, इधर इसको ले आएंगे तो माइनस हो जाएगा ना यहाँ पे, तो हमारे पास देखिए क्या निकलेगा, capital X equal to small x minus, इधर है माइनस रखेंगे, माइनस की माइनस एच, या capital X equal to x plus five upon three, तो यहाँ पे रखेंगे और वाई बराबर, वाई बराबर क्या हो जाएगा, वाई बराबर माइनस रहेगा, y minus one upon three. Value put करेंगे यहाँ पे, वैल्यू जैसे पुट करोगे ये सब करने के बाद, ये सब लिखने के बाद वैल्यू पुट करेंगे, जैसे इधर, इधर आ जाते हैं यहाँ पे, इसमें यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे, क्वेश्चन क्या हो जाएगा देखिए, ये माइनस तो हमारे पास हट गया इधर से, तो यहाँ पे क्या हो गया, small x plus five upon three plus y minus one upon three, एक ब्रैकेट में का होल, यहाँ पे देखिए इसमें रखें, यहाँ पे हमने प्लस वाले ये माइनस है तो ये माइनस यहाँ पे ये प्लस माइनस के साथ, तो ये होल थ्री सेकेंड में आ जा रहा है x plus five upon three plus y minus one upon three equal to c. अब इसको सॉल्व कर देंगे, x minus Y x minus y y यहाँ पे ये माइनस इन दोनों को प्लस कर देंगे, हो जाएगा सिक्स यानी कि प्लस का टू की होल थ्री ब्रैकेट में ये इसमें से माइनस जाएगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा x plus y plus four upon three equal to c. I hope समझ में आएगा, ये आंसर हो जाएगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, देखिएगा, लगाइएगा, जब तक समझ में नहीं आया तो प्रैक्टिस करिएगा। सेकंड क्वेश्चन अगले में लेके आ रहा हूँ, देखते रहिए, धन्यवाद।